नमस्कार B A part first Indian music paper two वाद्यों के अध्ययन में हम बात कर रहे थे पखावज की। इसमें पिछले वीडियो में हमने पखावज का उद्भव व विकास के बारे में बात की थी। पखावज की बनावट किस प्रकार से होती है वह बताया था आपको। आज हम बात करेंगे पखावज के अंगों के बारे में। पखावज के जो अंग होते हैं वह उनके बारे में हम आपको बता रहे हैं। अवनद्ध वाद्यों में मृदंग का आकार तीन रूप से या तीन प्रकार से रखा जाता है। हरड़ के समान, जौ जौ के समान और गोपुच्छा के समान। मृदंग के अंगों के तीन रूप में तीन वाद्यों का प्रयोग किया जाता था। इनको अंकिक, आलिंग्य और उद्वर्धक कहते थे। इन तीनों को मिलाकर विपुष्कर कहा कहा जाता। अंकिक मृदंग की लंबाई साढ़े तीन ताल के समान तथा इसका मुख बारह उंगल होना चाहिए। उद्वर्धक मृदंग की लंबाई चार ताल के प्रमाण की रखनी चाहिए और इसका मुख चौदह उंगल का होना चाहिए। आलिंग्यक मृदंग की लंबाई तीन ताल के प्रमाण में रखनी चाहिए और इसका मुंह सिकड़ा हुआ और आठ अंगुल का होना चाहिए। अर्थात जो हमने आपको तीनों इसके प्रकार बताए हैं, आंकिक, आलिंग्य और उद्वर्धक, इनके तीनों के अलग अलग यानी कि जो पहला प्रकार है उसकी लंबाई तीन ताल के समान और मुख बारह उंगल, सेकंड वाला है उसकी लंबाई उद्वर्धक जो मृदंग है वह चार ताल के समान इसकी लंबाई और मुंह जो होता है वह चौदह उंगल का और आलिंग्यक मृदंग की लंबाई तीन ताल के प्रमाण में और इसका मुंह आठ उंगल का होना चाहिए। यानी कि मृदंग का जो मृदंग है वह सिर्फ एक ही पैटर्न में नहीं होता है, यह अलग-अलग तरीके का होता है। ये तीन प्रकार हमने आपको बताए और तीन प्रकार को बता के हम आगे की बात कर रहे हैं। आरंभ में इसका निर्माण मिट्टी से होने के कारण इसकी संज्ञा मृदंग पड़ी। बाद में इसका निर्माण लकड़ी या लोहे के पिंड से होने लगा। मृदंग का ढांचा खैर, रक्त चंदन या काष्ठ का, काष्ठ की जो लकड़ी होती है उसका होता था। इसका मध्य भाग साढ़े इक्कीस उंगल खोखला और लंबाई बारह मूठ होती है। दाहिना भाग चौदह उंगल मोटा और बायां भाग तेरह उंगल मोटा होता है। दो लोहे तथा काठ के कड़ों कड़े दोनों मुख पर लगाए जाते हैं। दाहिने मुख के चमड़े पर छह उंगल प्राण से गोलाकार स्याही लगाई जाती है। चमड़े के घेरे में चौबीस छिद्र होते हैं। उन छिद्रों में चमड़े की चमड़े की जो बद्दी को डालकर खींचा जाता है। जिस प्रकार हमने आपको बताया था, तबले में भी जो बद्दी लगी होती है, जैसे गजरा भी कहा जाता है, बद्दी गजरा, जिससे वो हम लकड़ी से उसको तबले का जो खोल होता है उसको बांधते हैं, उसी प्रकार इसमें भी बद्दी होती है और बद्दी के बद्दी के द्वारा इसको खींचा जाता है। दायां मुख छोटा तथा बायां मुख बड़ा होता है। पूड़ी के किनारे का भाग चांटी कहलाता है, यानी कि जो किनारे का भाग है वो चांटी कहलाता है। यानी कि इसमें तबले और मृदंग के जो अंग हैं, इनमें इनके जो अंग हैं, जो तबले और मृदंग के, उनमें काफ़ी चीज़ें समान है, क्योंकि एक तरह से यही कहा जाता है कि पखावज को दो भागों में जब बांटा गया तब ही तबले की उत्पत्ति हुई। इसी तरह जैसे हम जो आपको इसके अंग बता रहे हैं, पुड़ी है, बद्दी है आदि जो अंग हैं, वह चांटी है, ये अंग तबले में भी आते हैं। किनारे और स्याही के मध्य के भाग को लव या मैदान कहते हैं। दाहिने भाग पर मृदंग बनाते समय लकड़ी का कोयला, पका हुआ चावल और गोंद आदि को मिश्रित करके तीन इंच व्यास के चक्रकार में लगाते हैं। बाएं भाग पर गेहूं का आटा लगाया जाता है, जैसा कि हमने आपको बताया था। बजाने के बाद इस मिश्रण को उतार दिया जाता है। हमने आपको बताया था जो गेहूं का आटा लगाया जाता है वह जो स्वर नीचा करने के लिए तो आटा हम थोड़ा अधिक लगाते हैं और जब स्वर को नीचा करना होता है तो अधिक लगता है और ऊंचा करने के लिए आटा कम कर देते हैं। और जब हमारा वादन ख़त्म हो जाता है तो इस मिश्रण को उतार दिया जाता है। हर बार वादन से पूर्व नया मिश्रण लगाया जाता है। कालांतर में बीच वाला अंकिक नामक अंग, जो कि दोनों ओर से चमड़े से मढ़ा हुआ होता था, शास्त्रीय संगीत में प्रचलित रहा और शेष दो, जिनमें एक ही मुख था, लोक संगीत में प्रचलित रहे। दोनों मुखों पर बजाए जाने के कारण यही वाद्य आगे चलकर पखावज के नाम से पुकारा जाने लगा। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे पखावज या मृदंग, इसे किस प्रकार से मिलाया जाता है। प्रारंभ में मृदंग के तीनों अंगों को अलग-अलग स्वरों में मिलाया जाता था। मृदंग में स्वरों की प्राप्ति के लिए इसके मुख पर लगे हुए चमड़े पर विशेष प्रकार से आटे का लेपन किया जाता था। मृदंग बजाने में खुले बोलों का प्रयोग किया जाता था, जिसको निकालने के लिए हाथ के विभिन्न आघातों का प्रयोग किया जाता है। मृदंग की जानकारी के लिए मुख्य रूप से इन विषयों का अध्ययन किया जाता है। अक्षर, मार्ग, विलेपन, करण, यति, लय, गत, प्रस्तार, संयोग, अलंकार, जाति आदि। उत्तर भारत में मृदंग का प्रयोग ध्रुपद तथा धमार की संगत के लिए किया जाता है, परंतु दक्षिण भारत में सभी संगीत शैलियों के साथ मृदंग की संगति की जाती है। दक्षिण के मृदंग और उत्तर के पखावज में आकार, ध्वनि तथा वादन शैली की दृष्टि से भिन्नता दृष्टिगोचर होती है। यानी कि हम ये बता रहे हैं आपको, मृदंग व पखावज है तो एक ही, पर इनमें थोड़े से अंतर हैं। दक्षिण भारत में मृदंग कहा जाता है इसे, उत्तर भारत में इसे पखावज के नाम से पुकारा जाता है। उत्तर भारतीय मृदंग का जो आकार होता है वह मृदंगम से बड़ा होता है और इसकी ध्वनि मृदंगम की तुलना में अधिक गूंजयुक्त और गंभीर होती है। मृदंग का चमड़ा भी पखावज से मुलायम होता है। उत्तर भारतीय मृदंग की जोरदार थाप दक्षिण भारतीय मृदंग में नहीं देखी जाती।
मृदंग के मुख्य कलाकार हमने आपको बताए थे पहले भी, नाना साहब पानसे, सखाराम पंत, जोरावर सिंह, अयोध्या प्रसाद, पागलदास, कुदव सिंह आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। हमने आपको मलंग मृदंग के अलग अलग जो स्वर है वो हमने आपको बताया कि कैसे स्वर होते हैं और इसके बाद जो इसके जो कुछ शब्द होते हैं, यानी कि हर वाद्य के अलग अलग शब्द होते हैं, जैसे उसकी बारे में भी आपको बताया हमने, जैसे अक्षर, मार्ग, विलोपन, यति, लय, इनके बारे में बताया। फिर उसके बाद हमने आपको उत्तर भारत में और दक्षिण भारत में जो मृद, दक्षिण भारत में तो इसे मृदंग कहा जाता है, उत्तर भारत में हम इसे पखावज के नाम से पुकारते हैं। इनमें समानता व विभिन्नता क्या क्या है वह हमने बताया बताया आपको। अब हम आगे के वीडियो में पखावज के जो बोल हैं वो और वादन विधि के बारे में बात करेंगे। अभी आप जो हमने आपको बताया मृदंग के अंगों का वर्णन और मृदंग को किस प्रकार से मिलाया जाता है उसका अध्ययन कीजिए। अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो पूछिएगा ज़रूर। धन्यवाद।